हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं डीके चौधरी आप सभी बच्चों का आरडब्ल्यूए परिवार में हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, आज हम उत्तर प्रदेश के प्रमुख मंदिर को ट्रिक से याद करेंगे जो यूपी पुलिस कांस्टेबल एवं सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। बच्चों, आज हम उत्तर प्रदेश के प्रमुख मंदिर को इस प्रकार पढ़ेंगे ताकि ये लंबे समय तक याद रहे और परीक्षा में इससे संबंधित किसी भी प्रश्न का उत्तर चुटकियों में याद आ जाए। तो बच्चों, आज का पहला प्रश्न है, स्वर्वेद महामंदिर उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो इसका सही जवाब है वाराणसी। अब बच्चों, इसका ट्रिक बनाओ और हो सकता है आपका ट्रिक हमसे बेहतर हो। तो स्वर वेद, स्वर वेद का चार वेद और वाराणसी का बानी, यानी चार वेदों की उत्पत्ति ब्रह्मा जी की वाणी से हुई थी। चार वेद की उत्पत्ति ब्रह्मा जी की वाणी से हुई थी, वाराणसी। बहुत बेहतरीन बच्चों। अगला प्रश्न है, महर्षि वाल्मीकि आश्रम उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो इसका सही जवाब है बिठूर। अब बच्चों, हमें प्रश्न से ही उत्तर निकालना है। तो बाल का बोल और मिकी से माइक, यानी माइक में जब हम बैठकर बिठूर बैठकर बोलेंगे तो सबसे पहले कान में आवाज जाएगी, कानपुर नगर। बहुत बेहतरीन बच्चों। अगला प्रश्न है, कनक भवन मंदिर, तो इसका सही जवाब है अयोध्या। अब कनक का कनकन में, कनकन में हमारे रामचंद्र जी जो एक बहुत बड़ा योद्धा है, तो योद्धा से अयोध्या कनक भवन। बहुत शानदार बच्चों। भारत माता मंदिर एवं मार्कंडे मंदिर, तो इसका सही जवाब है वाराणसी। अब इसका कैसे ट्रिक बनेगा बच्चों? भारत माता, भारत माता की जय हम जब रन में जाते हैं, वाराणसी रन, रन में जाते हैं तो भारत माता की जय बोलते हैं और वहां दुश्मनों को मार काट, मारकंडे मार काट करके विजय होकर वापस आते हैं। तो भारत माता मंदिर एवं मार्कंडे मंदिर वाराणसी। बहुत लाजवाब बच्चों। गोला गोकर्णनाथ मंदिर, तो इसका सही जवाब है लखीमपुर खीरी। अब गोला को हम गरी गोला और गरी गोला हम खीर में डालते हैं, खीरी, खीर में, तो लखीमपुर खीरी। अलोपी देवी मंदिर, तो बच्चों इसका सही जवाब है प्रयागराज। अब अलोपी का टोन मिलता जुलता है, अलोपी पोलियो। तो पोलियो का आविष्कार काफी प्रयोग, प्रयागराज प्रयोग, प्रयोग से पोलियो के वैक्सीन का आविष्कार हुआ था, तो अलोपी देवी मंदिर प्रयागराज। देवी पाटन मंदिर, तो बच्चों इसका सही जवाब है बलरामपुर। देवी जी बल की देवी, शक्ति की देवी, तो बल से बलरामपुर देवी पाटन मंदिर। बहुत बेहतरीन बच्चों। सूर्य मंदिर उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर है? तो इसका सही जवाब है महोबा। अब सूर्य भगवान का पूजा छठ में होता है और छठ जो मां करती है, मह, महतारी, महतारी मां को कहते हैं, तो मह से महोबा सूर्य मंदिर। गोरखनाथ मंदिर, तो आप कहोगे गोरखपुर, नाम में ही इसका उत्तर है, तो गोरखनाथ मंदिर गोरखपुर। दशावतार मंदिर, तो इसका सही जवाब है देवगढ़। अब दस अवतार, दस अवतार देव का होता है, विष्णु का होता है, भगवान का होता है, तो देवगढ़ दस अवतार। और देव को देखने के लिए ललायित रहते हैं ललितपुर, देवगढ़ ललितपुर। पद्मावती सती मंदिर, तो इसका सही जवाब है कन्नौज। अब इसका क्या ट्रिक बनेगा बच्चों? पद्मावती ने खिलजी के नाक में, नोज, नाक में दम कर दिया था, नोज से कन्नौज, पद्मावती सती मंदिर कन्नौज। बहुत बेहतरीन बच्चों। बराह भगवान का मंदिर, तो इसका सही जवाब है एटा। बराह में राह, और राह यदि कहीं देखना है तो किससे देखते हैं? एटलस की सहायता से देखते हैं। एटा, एटलस की सहायता से राह को हम खोजते हैं, बराह एटा। भगवान राम जन्मभूमि, तो आप कहोगे गुरुजी अयोध्या, राम आए हैं, आए हैं, राम आ गए, अयोध्या भगवान राम जन्मभूमि। विश्वनाथ मंदिर, तो इसका सही जवाब है वाराणसी। विश्व के नाथ का दर्शन हम बार बार करना चाहेंगे, विश्व के नाथ का मंदिर हम बार बार करना चाहेंगे, वाराणसी विश्वनाथ मंदिर। गोविंद देव मंदिर, तो बच्चों इसका सही जवाब है वृंदावन। गोविंद कृष्ण भगवान, और कृष्ण भगवान कहाँ रासलीला करते थे? वृंदावन मथुरा। बहुत शानदार बच्चों। श्री सनातन धर्म मंदिर, तो गौतम बुद्ध नगर। अब इसका क्या ट्रिक बनेगा? सनातन धर्म में सर्वप्रथम गौ को माता का दर्जा दिया गया है। माता का दर्जा सर्वप्रथम सनातन धर्म में गौ को दिया गया है, गौतम बुद्ध नगर। बहुत बेहतरीन बच्चों। दिगंबर जैन मंदिर, तो कौशाम्बी। दिगंबर में अंबर और सांबी, कौशाम्बी में सांबी, दोनों मिलता जुलता टोन है, अंबर सांबी, तो कौशाम्बी दिगंबर जैन मंदिर। पातालपुरी, तो बच्चों इसका सही जवाब है प्रयागराज। अब पातालपुरी के राजा बासुकी नागराज हैं, तो नागराज से प्रयागराज पातालपुरी। बहुत शानदार बच्चों। शाकंभरी देवी मंदिर, तो बच्चों इसका सही जवाब है सहारनपुर। अब शाकंभरी जो शाकाहारी होते हैं वो उन्हें किसी की सहारा की जरूरत नहीं होती है, शाकंभरी देवी सहारनपुरी। त्रेता के ठाकुर, तो आप कहोगे अयोध्या। त्रेता युग में हमारे अयोध्या रामचंद्र जी का जन्म हुआ था, अयोध्या अयोध्या। बहुत शानदार बच्चों। अगला विंध्याचल देवी मंदिर, तो विंध्याचल देवी विंध्याचल मिर्जापुर। और विंध्यवासिनी देवी महिषासुर को मारने के बाद अपनी मर्जी से आई थी, तो मर्जी से मिर्जापुर। बहुत बेहतरीन बच्चों। अगला बांके बिहारी कृष्ण भगवान का संबंध वृंदावन मथुरा से। दशा अश्वमेध घाट, तो इसका सही जवाब है वाराणसी। दशा अश्वमेघ, अश्वमेघ यज्ञ कोई भी योद्धा रण में, रण में विजय करने के बाद करता है तो वाराणसी दशाश्वमेध घाट। जेके मंदिर, तो इसका सही जवाब है कानपुर नगर। अब जीवन में घर एक बार बनता है तो कान खोल के सुन लो, कान खोल के सुन लो, जेके ब्रांड का ही सीमेंट लगाना है। जेके मंदिर कानपुर। गोपेश्वर महादेव मंदिर, तो आप कहोगे बच्चों वृंदावन मथुरा। गोपी रासलीला कहां करती थी? वृंदावन में कृष्ण भगवान के साथ, वृंदावन मथुरा। संकट मोचन तो वाराणसी। संकट का हरण करने वाले को हम बार बार याद करते हैं, बार बार हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, संकट मोचन वाराणसी। बहुत बेहतरीन बच्चों। प्रेम मंदिर एवं इस्कॉन मंदिर, तो इसका सही जवाब है वृंदावन मथुरा। प्रेम मंदिर एवं इस्कॉन कृष्ण भगवान से और कृष्ण भगवान का संबंध वृंदावन से। बहुत बेहतरीन बच्चों। थाई मंदिर एवं तिब्बती मंदिर, तो इसका सही जवाब है सारनाथ। अब इसका ट्रिक बनाओ, थाईलैंड के लोग थाई और तिब्बती लोग बुद्धम शरणम गच्छामि, बुद्धम शरणम गच्छामि, बुद्ध के शरण में आ गए, शरण सारनाथ। बहुत शानदार बच्चों।
श्री रंगनाथ जी मंदिर, तो रंगनाथ कृष्ण भगवान, और इसका सही जवाब वृंदावन मथुरा। राधा कुंड एवं द्वारिकाधीश, तो ये भी कृष्ण भगवान से, भगवान का जन्म मथुरा में हुआ था, तो मथुरा। बटेश्वर धाम मंदिर, अब इसका सही जवाब है आगरा। अब ईश्वर के शरण में बटेश्वर, ईश्वर, ईश्वर के शरण में आगिरा, आ गिरा, आगरा, बटेश्वर धाम। बहुत शानदार बच्चों। जानकी कुंड एवं अनुसुईया आश्रम, तो इसका सही जवाब है चित्रकूट। अब इसको हम कैसे याद करेंगे? कुंड में और आश्रम में यदि कोई गंदगी करेगा तो वो कूटा जाएगा, कूटा जाएगा, चित्रकूट। चाइना मंदिर, तो सही जवाब है श्रावस्ती। चाइना का सामान सस्ता होता है और सारे बस्ती में मिलता है, श्रावस्ती। तुलसी मानस मंदिर, तो आप कहोगे वाराणसी। तुलसी मानस, मानस यदि मन से, मन से किसी काम को हम बार बार करेंगे तो हम सफल हो जाएंगे। कोई भी काम को हम मन से करेंगे तो हमें सफलता मिलेगी, बार बार करेंगे, वाराणसी। बिरला बुद्ध मंदिर, तो आप कहोगे कुशीनगर। बिरला बुद्ध, बुद्ध भगवान जहां रहेंगे वहां खुशी ही खुशी होगी, कुशीनगर। बहुत बेहतरीन बच्चों। रेणुकेश्वर महादेव, तो इसका सही जवाब है रेणुकोट। रेणु और रेणु, तो रेणुकोट, रेणुकेश्वर महादेव। राजा सुहेलदेव मंदिर, तो इसका सही जवाब है बच्चों बहराइच। अब सुहेलदेव एक पराक्रमी राजा थे और उन्होंने ग्यारहवीं सदी में गजनी के सेनापति को हराए थे, तो हराए से हराइच, हराए थे हराइच, बहराइच, सुहेलदेव। बाबा सोमनाथ मंदिर, तो सही जवाब है देवरिया। अब सोमनाथ में है अनाथ, और अनाथों के नाथ कौन थे? देवरिया के देवराहा बाबा। कौन थे? देवराहा बाबा जो थे अनाथों के नाथ कहे जाते हैं। कहाँ के? देवरिया सोमनाथ मंदिर। महापरिनिर्वाण मंदिर, तो इसका सही जवाब है कुशीनगर। अब जब महान लोग जहां निवास करेंगे वो वहां खुशी ही खुशी होगी, कुशीनगर। रिकॉल टेस्ट बच्चों, अब हम रिकॉल टेस्ट करेंगे और जो ट्रिक से हम याद करेंगे कितना याद हुआ, तो 10 सेकेंड के लिए वीडियो पॉज करके आप इसका मिलान करो, फिर हम इसका सही मिलान करेंगे। निम्नलिखित को सही उत्तर सुमेलित करें। स्वर्वेद महामंदिर, वाल्मीकि आश्रम, कनक भवन, गोला गोकर्णनाथ मंदिर। तो स्वर्वेद में हमने क्या पढ़ा था? चार वेद की ब्रह्मा जी की वाणी से उत्पत्ति हुई थी तो वाराणसी। वाल्मीकि आश्रम, बोल जब हम माइक में देंगे बैठ के तो कान में आवाज आएगी बिठूर कानपुर। कनक भवन, कनकन में योद्धा रामचंद्र जी अयोध्या। गोला गोकर्णनाथ मंदिर, तो गोला को, गरी गोला को हम खीर में, तो लखीमपुर खीरी। बहुत शानदार बच्चों। नेक्स्ट रिकॉल टेस्ट नंबर दो, भारत माता मंदिर, तो हम रन में जाते हैं तो भारत माता की जय कहते हैं वाराणसी। आलोपी देवी मंदिर, तो बच्चों इसका प्रयागराज। अब आलोपी तो इसका टैग करेंगे पोलियो, पोलियो के आविष्कार काफी प्रयोग के बाद हुई थी प्रयागराज। देवी पाटन मंदिर, तो देवी बल की देवी बलरामपुर। सूर्य मंदिर, सूर्य की पूजा छठ माँ करती है, मह महतारी तो महोबा। बहुत शानदार बच्चों। Next recall test number three, Gorakhnath मंदिर, तो आप कहोगे गोरखपुर। दशावतार, दस अवतार देव लेते हैं और उनके दर्शन के लिए ललायित होते हैं देवगढ़ ललितपुर। पद्मावती ने नाक में दम कर दिया था खिलजी को कन्नौज। सनातन धर्म में सर्वप्रथम गौ को माता कहा गया है, गौ को माता कहा गया है Gautam Buddh Nagar. Recall test number four, अब इसका सही जवाब सुमेलित करना है। वराह भगवान का मंदिर, तो राह देखने के लिए हम एटलस का प्रयोग करते हैं एटा। विश्वनाथ मंदिर, विश्व के नाथ का मंदिर बार बार करना चाहेंगे वाराणसी। गोविंद देव कृष्ण भगवान वृंदावन, और भगवान रामचंद्र भगवान आए हैं, आ गए अयोध्या में। बहुत शानदार बच्चों। रिकॉल टेस्ट नंबर फाइव, सही उत्तर सुमेलित करना है। दिगंबर, अंबर, अंबर और आंबी कौशाम्बी, तो दिगंबर जैन मंदिर कौशाम्बी। पातालपुरी के राजा कौन है? बासुकी, नागराज, प्रयागराज। शाकंभरी शाकाहारी को किसी के सहारे की जरूरत नहीं होती है, सहारनपुर। और त्रेता युग के ठाकुर योद्धा रामचंद्र जी अयोध्या। बहुत शानदार बच्चों। Recall test number six, Vindhyachal Vindhyavasini Devi, तो विंध्याचल में देवी अपनी मर्जी से आई थी मिर्जापुर। बांके बिहारी कृष्ण भगवान वृंदावन मथुरा। जेके सीमेंट घर एक बार बनता है और हमें जेके ब्रांड का सीमेंट लगाना है, कान खोल के सुन लो कानपुर। संकट को बार बार हरण करने का वाराणसी।
रिकॉल टेस्ट नंबर सात, दशमेघ घाट मंदिर। तो अश्वमेघ यज्ञ कब होता है? रन में जीतने के बाद, युद्ध में जीतने के बाद वाराणसी। गोपियां कहाँ रासलीला करती है? वृंदावन, मथुरा। ईश्वर के शरण में, ईश्वर के धाम में आगिरा, आगरा। रेणु के रेणुकूट। बहुत शानदार बच्चों। रिकॉल टेस्ट नंबर एट, चाइना मंदिर। तो चाइना मंदिर, चाइना का सामान सस्ता और हर एक बस्ती में मिलता है, श्रावस्ती। रंगनाथ जी, कृष्ण भगवान, वृंदावन, मथुरा। थाई लोग, थाईलैंड के लोग और तिब्बती लोग बुद्धम शरणम गच्छामि शरण लेते हैं सारनाथ। मन से किया हुआ काम बार बार करेंगे तो सफल होगा, वाराणसी। रिकॉल टेस्ट नंबर नाइन, सही उत्तर सुमेलित करें। बिरला बुद्ध मंदिर, तो बुद्ध भगवान जहां रहेंगे वहां खुशी ही खुशी होगी, कुशीनगर। सोमनाथ, नाथ के अनाथ के नाथ, देवरहा बाबा देवरिया। राजा सुहेल देव ने हराया था हराइच, किसे? मोहम्मद गजनी के सेनापति को। जानकी कुंड और अनसुईया आश्रम, कुंड और आश्रम को गंदा करोगे तो कूटे जाओगे, चित्रकूट। धन्यवाद बच्चों, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार बच्चों।